चलिए दोस्तो, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास 12 के एक्सरसाइज 1 पर बिवित प्रस्दावली के क्वेश्चिन नबर 6 को देखने वाले हैं देखे इसके पिछले वाले वीडियो में हम लोग क्वेश्चिन नबर 5 तक सलो कर चुके हैं अब देखे प्रस्दा शल्डनीव यह वल रहा है कि अपको बոला है कि a, n और यहां पर g है तो इसका मतलब 2 फ़लन का ऐसे इसे उदारन आपको देना कि गौफ ऑफ और गौफ ऑक एक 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 का यह पहने का मतलब क्या है, कि इनका उधान ऐसा आप देजिए, दो फ्रन आप ऐसे लेकर चलिए, कि उसमें गौफ ये कही की होगा, लेकिन जी ये कही की नहीं होगा, तो ऐसा दो फ्रन आप मान कर चल देजिए, ठीक है, यहाँ पर मान लेते हैं, मान लिया कि, एफ एक्स हिस्त लेकिन जी ये कही की नहीं है, ठीक है, तो फपलण डेख सकते हैं, दो फ्रन एफ एक्स लेख ए लिया और जी एक्स बलन गॉफ कमान अब इसको दिखाना एक है कि यहां पर लेकर चलेंगे एकस टू के लिए यहां पर ब्राबर करके चलेंगे गॉफ गॉफ एकस वॉन आप ब्राबर चलेंगे गॉफ एकस टू तो गॉफ कमान कितना है गॉफ कमान यहां पर रज игр सकते हैं गॉफ कमान गॉफ एकस कमान है तो यहां पर x और पर एकस हन खे आती हा explained मोडल स falls और यहाँ पहुझेगा modulus x2 modulus आपका हड़ जाएगा तो सिर्फ इसलिए आजाएगा x1 बराबर x2 आगया इसका मतलब क्या आगया अता हिया एक ऐकी फलन है अब दिखो तो दिखानता है गौफ एक ऐकी है लेकिन जो g फलन है वो एक ऐकी नहीं है तो यहाँ पर चुकी ध्यान लेगिए अब चुकी अब चुकी g फलन हम कितना लेकर चल दिये g फलन मोडलस x लेकर चलें अब मोडलस x का मतलब क्या आता है दो भेलो ह invelus होता है कब जब जीरो से पड़ा होता है इसका videos मैनिस भी भी होता है कब जब यह जीरो से चुटा होता है तो इखने की है लिंगी उन की है लेकिस का दौ परतिम हो गikum ix या या इक कैए की नहीं है तो इस त्रह सिन हो गया अप देखे प्रस्ट नमर 7 क्या आपको बला है कि f n से n और g n से n जी n से n में आपको ऐसा उदान देना है कि गौफ अच्छादक है किन्तो f अच्छादक नहीं है तो यहाँ पर f n से n में और g भी बोला है कि फलन जो है वो n से n में हैं तो यहाँ पर ऐसे दो फ्रण का उदान देना है कि जिसमें गौप अच्छादक हो लेकि एफ अच्छादक है नहीं हो ठीक है तो ऐसा दो फ्रण आप मान लेजिए माना कि ऐसा दो फ्रन fx लेकर चलते हैं fx कमान x प्लस 1 लेकर चलते हैं और gx का जो मान है वो लेकर चलते हैं हाँ पर देखिए किताब में संकेत भी दी आप उठा सकते हैं तो gx का जो मान है वो उठा कर चलते हैं x-1 और िकब उठाएंगे जब एकस कमन से बरहा होगा और दो तरह को भी-प्रस तब उठाएंगे जब 玩 से बरहा होगा घ्क्रमन और जिसमेंगे लिश्वन तिखाना आपको कि गौफ अच्छाल आख नहीं है तो गौफ को अच्छा दक्षी कर लेते हैं, पहले गौफ का आप मान किलियर कर लिजे, गौफ X दिखा लेते हैं, ठीक है न, क्यूंकि अच्छा दक दिखाने के लिए आपको Y मान के चलना परेगा, ठीक है न, दिखोते हैं आप गौफ X लेकर चल दिए, गौफ के साथ X और लोन से बोड़ा आपको फ्लन कमान अब होड़ा गया ध्यान से तो यहां ठीच क्लाомеन और सांपना कमान आपका जी एक्स कमान यह चलेगा तो एक्स के जवापर आपको रखना पड़ेगा एक्स के जवापर आपको रखना क्या पड़ेगा एक्स के जवापर आपको रखना क्या पड़ेगा देने जी एक्स के जवापर आपको रखना पड़ेगा एक्स प्लस वन अब बाहर मा यहां पर ध्यान दैंगे इसलिए यहां पर यहां पर एक्स का मान कितना आगे तो एक वस्तु का एक इत पर्ति में यहां पर बन रहा तो लिख देंगे यह सब बिलॉंग्स करें इसे पुरा का पुरा प्रकित संक्या से आपका यह belonging करेगा अतर यह क्या है अच्छा लग STUDENT है अच्छादक है मतल इस्त्रह से जो गौफ है वो अच्छादक हो गया लेकिन हमें बीखा ना यह है कि जो एस फलन है वह अच्छा लग नही ठीक है तो स्लिए स inaud for संक लिए प्लस वन मान निकाल सब्सक्राइब करते हैं तो इसका मतलब नहीं आ रहा है उसका अब तता हिया अच्छादक नहीं है तो इस तरह से आपका question number 7 क्या हो गया खिलियर हो गया अब देखते हैं इसका अगला question art number अब देखिए art number question है कि बोल रहा है कि करी समुच एक्स दिया हुआ जिसमें पी-एक्स है बोल रहा है कि इसमें आपको पी-एक्स में दिया है कि पी-एक्स के उप समुच्यों में ए और बी के लिए ए रिलेटेड है बी से यह ए और बी एक दूसरे से इस प्रकार रिलेटेड है कि एका total elements बी में मिल रहा है मतलब ए सबसेट आपको बी दिया हुआ है अब इसको दिखाना है कि यह क्या तुल्यता समन है तुल्यता समन कब होंगे जब वो सवतुल्य होंगे समीत होंगे संका तुल्यता समन पहला करेंगे स्वतुल्य चेक करेंगे यह उठाएंगे तो यहां पर आपका सर्थ बन जाएगा एक कमा एसे तो यहां पर हो जाएगा ए रिलेटेद हो जाएगा एसे तो सुचिए ए और एसे रिलेटेद है तो क्या यह कंडिशन सही होगा एस अपने आपका सबसेट वो होती है तो यहां पर दिखान दो यहां पर दिखान दो यदि ए डिलेटेद करता है बी से तो ए रिलेटेद करता है बी से यदि कब जब एस सबसेट से बी का अब इसको उलड़ दो तो बी रिलेटेद करना चाहिए एसे यह क्या ऐसा समभव है तो यहां पर दिखान दो यहां बी सबसेट हो जाएगा अब दिखो यह कंडिशन सही है कि इस बात को समझेए ए और बी एक दूसरे से रिलेटेद थे कब जब यहां पर यह जो रिलेटेड एलिक देंगे आपर चुकि बी रिलेटेड डाज नॉट बिलेटेड एलिक सकते हैं यहीं डिक देंगे अता यह सम्मित नहीं है इस तरह से दिखी जाएए जो डिलेटेड अपका नहीं है अब तीसरा दिखते हैं संक्रामक का तो मालेजिए एक से सब्सक्राइब सब्सक्राइब जब A का टूटल अब्योब B में मिल जा है, ठीक है न, और तीसरेए अपलेटे चलते, A, B, C, तीने अपलेटे चलते, A, B, C, तीने ऐसी एक बी से कर दिए, तो हमारा ये दिखाना है, तो शुरू का अंतिम से, तो A भी रेलेटेड होना चाहिए, किस से, C से, अब यदि कभी संक्रामक चेक करने के लिए आप क्या करते हैं तीन एलिमेंट्स लेते हैं एक का सी से अंत में दिखाना पड़ता है तो ए रिलेटेड सी कब होगा जब एक का टूटल अब मिलेगा अब समझने वाली एक टूटल अब भी मिल रहा है अब बी का जितना वे उसी में मिल रहा है तो लिए ना तो लिए वहां पर चूप की ए रिलेटेड हो क्या हो जा रहा है तो लिए आता या आता हिया संक्रामक है यह क्या है संक्रामक है तो इस तरह से सोतुल सम्मित नहीं संक्रामक है लेकिन इसलिए यह संक्रामक है संक्रामक है लेकिन लेकिन सम्मित नहीं है संमित नहीं है यह सोतुल संक्रामक करें सम्मित नहीं है इसलिए यह तुल्यता संम्म नहीं है यह तुल्यता संम्म नहीं है तुल्यता दिखाना था तरह जब तीनों बढ़ा बढ़ाते तब बोलते सम्भी से किया गया तो इंक्र सेक्षन दे डिया है तो आपको सीध करना चक्षा घाड़ चक्षा लिए and कपा जसेत करने हैं और और के प्यूत्व दिखाना है घृत्त्सम करूनники इसका घ्य 성्थ एक आपको तो तत्समक अब्यों दिखाना है तो तत्समक में कंडिशन था कि जब A का उप्रेशन E के साथ करेंगे तो आपको A आनी चाहिए तब जाकर E क्या करेंगा तत्समक अब्यों करेंगा ठीके ना तो सुचो A का उप्रेशन किसी ऐसे मतलब Elements के साथ करना है आम है कि यहाँ पर A आनी चाहिए तो चलते हैं चूकि हल के रिए आपड तो A का उप्रेशन बोलाए कि X दिखाना है कि उसका तत्समक अब का X है तो A का X के साथ करते हैं ऊठीक्ष्ट मादक再 खोने तो संभाट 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 समूच्चे का आपका जुन्यष्ट राख मतलब क्या है इन दोनों में यह ची सब्यक्राइब समच्चै मतलब प्रेशन दोन्ह practice also a इस में अ सिर्फ तो देख लेजिए एक्स अप्रेसन कर देता है किससे ए से करते हैं तो वही हो जाएगा एक्स इसका उसार एक्स इंटर सेक्शन हो जाएगा तो दुनों में आपका मिले गा क्या एक्स के साहथ कि ए तो ए आ गया या है एक को एसे जब यह साहत के तो भी क्या आगया दिखाणा कि इसका विष्ट म नहीं होगा तो bother समख प्रक्रीं मैं कि इसका कर जाए सब्सक्राइब गयाद क्राद आतकर दिखाना कि इसका ब्यत्ति डिली देनurnal पर करना कि आपको क्या ने चाहिए तो यहां पर क्या चुका है यहां पर चलते हैं अब यहां पर देखो ए और बी का उप्रेशन इस प्रकार हो कि आपका ए आने चाहिए और ए का मतलब तत्समक अभयो यहां पर तत्समक अभयो एकस है तो यहां पर एकस लिख देंगे ठीक ना ए आ चुका है तो ए और बी का उप्रेशन इस प्रकार करना है कि एकस आनी चाहिए आपको ठीक है ए और बी का उप्रेशन दिये आपको कि ए इंटरसेक्शन भी आप ब संभो हैं जब एक मान किया ओगा एकस होगा और यहां पहुचेगा इसलिए एकस के इंटर्सेक्षन जब तरेक्स से करेंगे तो आपका ततस्मों का ब्युद देगा इसका मतलब हुआ कि इसका क्यों विद्धकम नीए अभर एकस कि लाव कुछ नहीं होगा लिपसकते हैं अंतर इसका के वाल व्यूथ कमणी गयोव व्यूथ भीक मिलूथ कम नियोव इससके कवाल व्यूथ कम्नी गयोवकिया है एक सब स्बी मैं अब इसका देखिए दस नवर कोश्चन देखते हैं दस नवर जो कोश्चन दिया है वो आपको दिया है कि समुच्य आपको दे दिया हुआ है और यहाँ आप अच्छादक फलन की संख्या ग्यात करना है यह कोश्चन बड़ी समझदारी वाली है एक दो तीन चार डोड़ डो संख्या आपको क्या करनी है निकालनी है इस बात प्जाया से जोड डाली है यहाँ पर दिखू पर जेसे। यहाँ पर देखिए माल लेजिए कि समुझे हैं और अच्छादत फुलन दो मतलब दो आरेकों के बिज बनता है जैसे माल लेजिए यह एक्स हो गया एक्स का एलिमेंट जो अलेका चलते हैं वन टू थीरी फोर फाइफ ऐसा ही जो वाई है उसका भी एलिमेंट वन टू थीरी फोर फाइफ ऐसे डॉड़ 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 यह इसको चाहें तो वेंड डियाग्राम से भी आप समझ सकते हैं कि माल लेजिए कि इसमें अपका हो गया पहले में वन लेंगे फिर दुसरे में और भी बहुत सा चीतर में आपको दि बनेगा यहां पार चार्दक फ्रण मातर एक बनेगे ऐसे लिए लेते हैं यहां पर यहां पर यहां पर टीन आप लेते हैं लेका प्रण से थे यहां पर पर जो अच्छा धरम बनेगा यहां पर क्या करेंगा, अब तू को कहते हैं तू को यहां पर टू को वन से मिला देंगे यहां पर ऐसे मिलाएंगे तो यह पर टोटल अच्छादग की संख्या आपकी मतलब चो बन जाएगा चो का मतलब होता है तीन गुणा दू गुणा एक तो तीन अबयो ले लिए तो इसको ठीरी फैक्टोरियन लेंगे जब एक भवर लेंगे तो आपके ने इसलिए यह और फलनों ची संख्या अच्हाद पर आठाक फलो की शंख्या और चलेंगे और चलेंगे तो ऑब चहलेंगे तो पाच प्रोन बनेगा ऐसा ही एन जब लेकर चलेंगे एन जब लेकर चलिए ऑफ छादक फुलनों की सब्सक्राइब कितना हो जगा एन फैक्टोरियन तो इस तरह से आपका दस्टमर कोश्चन किलियर हो गया अब देखते इसका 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 अस्तित्व कर लेंगे है की नहीं सबसे पर इसको देखेंगे कि एक है की है की नहीं अच्छा दक है की नहीं तो देखेंगे तो पहला घटक है और दूसरा घटक है आथी दूर तो एहां से दोन वे क्या किया है यहां टी वाला समचा हो गया ते क्या सब्सक्राइब ऑट दो कि हाग के घटक है मतलब भी मतलब तो लिख दbonकर मतलब जाब को छादिभी है और तो दीक की आता है कंसी हैं तो यहां कि यह वी ध्याट मैं फलन एफ में एक एक प्रतिवीम बन रहा है इसलिए जो एफ है एफ इसलिए एफ एक एकी और अच्छादी दोनों है एक एकी और अच्छादी मतलब अच्छादक दोनों है इसलिए एक एक एकी और अच्छादक दोनों है जब एक एक एकसी और अच्छादक दोनों है जब इसलिए यह इसका पिसे और है यह तो इसका प्रतिवित कम कसे निकाल लेंगे F का Vyotkarm करेंगे F inverse हो जाएगा आप से लिए Vyotkarm इसका निकालता है Vyotkarm का बतल पलट देंगे थिरी को इधर एको इधर थिरी कॉमा हो जाएगा A यहाँ पर 2 को इधर ला देंगे तो 2 कॉमा हो जाएगा B यहाँ पर 1 को इधर ला देंगे तो यह क्या निकल गा उसका व्यूत करम निकल गया तो फिल एक एक और छादी आपको जांच कर लेना है आप जैसा दो नमर में दिया है यहाँ पर भी इसका जैसा डाइग्राम डिडिक कर लेते हैं पहला घटक है A B C और दूसरा घटक है 2 1 1 मतलब 2 है और 1 है ठीक है तो एक का परतिमार 2 बंढ़ा है एक टू बंढ़ा है अनुद्ध एक टू बंढ़ा है और सिका भी क्या बंढ़ा बंढ़ा है अब बात एक क्या एक की फलन है यहां यहां ऑर यहां बी और सी का एक ही प्रतिवीम एक ही प्रतिवीम वन है इसलिए यह एक कैकी नहीं है यहां बीद्ध करम का अस्तित्वा नहीं है तो अज कि इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में हम लोग इसका अगले को सलब करते हुए फिर मिलेंगे